राधे राधे प्रेम से बुलिएगा राधे राधे जी हाँ मैं दर्शन शर्मा सया मिजिकल ग्रूप से कैसे आप सब हमेशे की तरह हसते खेलते और मुनस्कुराते मैं कहूंगी ऐसे ही रा करो हसते खेलते और मुनस्कुराते जी हाँ नानी भाई, नानी भाई का मायरा आ चुका है, उनकी सामला सा सेट भहिया लेकर आ गए हैं, प्रन्तु नर्सी जी टेड़े हो गए हैं अब, वो नहीं सुन रहे हैं हसन मुलक करी, बोल या चे हरी, हर मायरा लाया चे नर्सी, बोली तो सही, अरे देख तो सही पर नर्सी जी देखने को तयार नहीं, कि आप अपना मायरा लेके जाओ, बेटी की ससुराल में आया हूँ बेटी की ससुराल में आया हूँ, कितनी बेशती हुई है मेरी चानते भी हो चार दिन बाद भोजन जिमनी को दिया, बासी घीचड़ी, आपके अशिरवास से हो गया चपन भोग, मैं मानता हूँ पर फिर भी आपको समझना चाहिए, बेटी की ससुराल है, ऐसा कहा होता है, कि जितनी मर्जी बेशती करा लो, जितनी मर्जी बेशती कर दो नर्सी जी से ठाकुर जी कहते हैं, मैं मानता हूँ, मुझसे कलती हुई है अब नर्सी जी जब नहीं मानते, तो ठाकुर जी कहते हैं, कि ठीक है, तुम्हें नहीं मानना, तो ना सही मैं मैं चला और जैसे ही चला वैसी ही ठाकों जी चले वैसी ही गठरी उठाई और मुड़े अब नरसी जी ने सोचा कि लोग खुद तो चला-चला मारा भी लेके जाएगा मारा ले जाएगा तो मेरी बच्ची कुछी इज़त और ख्राब कराएगा ये तो महारा जैसे ही ठाकुर जी चले हमारे नर्सी जी बहुत ही जोर से रादे रादे जी हाँ अब नर्सी जी जब देखते हैं कि गठरी उठा के चल दियो तो बोले चालन लागा सामरी यो जद गाठरी उठाए अरे नर्सी जी जानियों जो बाटो लाए ओडी ले चालन जो लाया वो तो लेके चल देगा तो मैं क्या करूँगा यहाँ ठाकुर जी मैं तो मजाग कर रहा था मैं आपसे नराज हो सकता हूँ क्या आप तो मेरे सब कुछ हो मेरे धन, मेरी माया, मेरी दोलत, मेरा प्रेम, मेरा घर, मेरा परिवार सब आप ही तो हो ठाकुर जी आप ही चले जाओगे ऐसे तो मैं क्या करूँगा अरे आपके बिना तो मैं अधूरा हूँ जहां आप नहीं मां में क्या करूँगा नर्सी जी से ठाकुर जी बोले बस बस मुझे पता है इसलिए मैं सच में नहीं जा रहा था मैं तो मजाक कर रहा था अरे तो ठाकुर जी मैं भी तो मजाकी कर रहा था मुझे भी तो पता है आप नहीं जाओगे नानी भाई का मायरा भरने के बाच जाओगे अब ठाकुर जी कहते हैं कि बस बस अब जादा नकरे दिखाने की जुरूत नहीं है और चलो कुछ इधार कुछ होतार ऐसे सब विचारे आदवस्ता में बिना कपड़े गुदर सब चाचन के पड़े हुए थे इतनी ठंड में नर्सी जी कहते हैं इनका बहुत अभारी हुमें इनकी वजह से मैंने इस सफर तै किया है ठाकुर जी मस्कुर आये और कहा ठीक है तुम्हारे साथ है तो मेरे भी प्रिये भक्त हुए अब ठाकुर जी आगे नर्सी जी साथ में और सोला सूरा स्वामी उनके पीछे-पीछे एक सोला सूरा स्वामी गिरा तो उसके पीछे-पीछे बाकि सब भी गिर गए एक उठा केते अरे मुझे तो मुझे तो दिख रहा है नर्सी जी दूसरा भी उठा मैं मेरे को भी दिख रहा है नर्सी जी एक एक करके जैसे वो उठते जाएं और कहते जाएं कि हमें दिखरा है नर्सी जी, हमें दिखरा है नर्सी जी, सारे अतिप्रसन हुए नर्सी जी ने कहा कि जब तुम्हारे अच्छे करम से नर्सी जी, कहते हैं कि तुम्हारे अच्छे करम से ठाकुर ने सामला ससेट ने, हमारे द्वार का धीश ने तुम्हें आखे प्रदान की हैं तो सबसे पहले आप इनहीं के दर्शन कीजिए सोला सुरस्वामी को हमारे ठाकुर्जी साक्षात दर्शन देते हैं अपना विशाल रूप दिखा के क्योंकि यहां तो महाजन का वीश बना किया थे सेड से ठानिया सब बन किया थे सबने हमारे ठाकुर्जी के दर्शन किये जी हां आगे क्या होता है सबने दर्शन किये सब ठाकुर्जी के साथ चल दिये एक संत रांदा जी क्या कहते हैं कि दुनिया में रहते तो कभी कुछ नहीं कर पाते अंदही जी के मर जाते संत का साथ दिया सही का साथ दिया आज आखे भी मिली इश्वर के दर्शन भी मिले इसी के साथ मैं दर्शन शर्मा अगले परसंग में मिलूँगी तब तक के लिए राधे राधे प्रेम से बुलिएगा राधे राधे